Hello friends, welcome to my channel. आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए कटहल की सब्ज़ी, जो कि ये 700 ग्राम कटहल है। देखिए, इसमें बिल्कुल बीज नहीं है, एकदम से जो छोटा वाला कटहल होता है ना, वो वाला है। ये देखिए, मैं इसको अच्छे से धुल लेती हूँ और धुल के इसको एक सीटी लगाना है हाई फ्लेम पे, पूरे एक सीटी लगाना है। अब मैं इसको मैं थोड़ा सा नमक ऐड कर दूँगी। बॉयल करते टाइम एक चम्मच नमक डालना है और पूरे हाई फ्लेम पे एक सीटी लगाना है इसको। देखिए, एक सीटी ये लग गया। मैं अच्छे से इसको छान लिया है ताकि पानी अलग हो जाए सही से। अब मैं इसको ठंडा होने दी हूँ और दो प्लेट में मैं रख दी हूँ ताकि ये ज़्यादा है थोड़ा सा, मतलब मिक्स करने में बने। मैं इसमें हल्दी डाल रही हूँ, आधे आधे चम्मच मैंने हल्दी डाला। ये गोलकी पाउडर है, दोनों में आधे आधे चम्मच डाल दिया। अब मैं इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डालूँगी। देखिए, आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए इस रेसिपी को। नमक डाल रही हूँ थोड़े थोड़े। अब इसमें सरसों का तेल डालूँगी। सरसों के तेल में ही बनाना है कटहल की सब्ज़ी, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। और जिस तरीके से मैंने बनाया है इस तरीके से आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। एकदम आप लोग मटन खाना भूल जाएंगे, चिकन खाना मटन मतलब मटन की पूरा स्वाद देती है ये सब्ज़ी। होली पे बहुत लोग बनाते हैं कटहल की सब्ज़ी, आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए। ये देखिए, बहुत अच्छे से सबको मतलब मिला देना है, अच्छे से मैश कर देना है ताकि एक दूसरे में सारे मसाले जो सब डाली हूँ वो मिल जाए। ये देखिए, सब हो गया। मैं अब इसको बहुत अच्छे से मैं फ्राई, फ्राई कर लूँगी। देखिए, मैंने सरसों तेल ही इसमें डाला है। कुकर में बनाऊँगी ये कटहल की सब्ज़ी। तेल अच्छे से गर्म होने देना है, तब इसमें कटहल ऐड करना है। देखिए, आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए, बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। ये देखिए, मैंने दो बार में इसको फ्राई किया है, आधे आधे करके। और कुकर में बनाएंगे, मतलब बिल्कुल मेहनत नहीं लगने वाली है और स्वादिष्ट इतनी बढ़िया आएगी ना। देखिए, मैंने आधा डाल दिया, आधा इधर प्लेट में ही रखी हूँ। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है इस तरीके से बनाने में।
देखिए, बहुत अच्छे से इसको फ्राई कर लेना है। पूरा ब्राउन होना मतलब हो जाए तो निकाल देना है। मैं तब तक इधर इसका सब प्याज, लहसुन तैयार कर ली हूँ। मैंने बहुत बड़े बड़े चार प्याज मैंने काटा है, चार पाँच प्याज काटा है मैंने। देखिए, इसमें प्याज थोड़ा ज़्यादा मतलब डाला जाता है। जैसे नॉन वेज में सारे कुछ डाला जाता है ना उसी तरीके से इसमें भी सारे मसाले डालते हैं। देखिए, ये फ्राई हो गया, मैं इसको निकाल लेती हूँ। और बचा हुआ कटहल मैं ऐड कर दी इसमें। इसको भी अच्छे से फ्राई कर लूँगी। ये देखिए, ये भी हो गया, ये भी फ्राई हो गया। ये देखिए, मैंने ये भी कटहल को अच्छे से फ्राई कर लिया, जो बचा हुआ था। ये देखिए, पूरा एकदम से रेडी हो गया, फ्राई हो गया मतलब बढ़िया से। देखिए, ऐसे भी खाएँगे ना, बहुत टेस्टी लगता है फ्राई किया हुआ। मेरे को ते, तेल थोड़ा सा कम लग रहा था, मैंने थोड़ा सा और ऐड कर दिया। देखिए, अब मैं इसमें फ़ोरन डालूँगी। ये तेज़पत्ता है, दालचीनी है, बड़ी इलायची, चार छोटी इलायची, लौंग, चार लौंग है और थोड़ी सी जीरा पाउडर मतलब जीरा है, खड़ा जीरा। तो गरम मसाले आपको जो जो पसंद है ना, वो खड़े गरम मसाले आप डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्च डाली है, उसको बीच से कट कर दिया था ताकि वो उड़े ना, नहीं तो बहुत तेज़ उड़ता है। मैंने देखिए फ़ौरन में ये सब डाला। अब मैं प्याज डाल दूँगी। ये देखिए, आप लोग प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए। और देखिए कितने अच्छे से मैंने इसको डाल दिया। बिल्कुल कुकर में बनाइए, बिल्कुल मेहनत नहीं लगता है इसमें बनाने में। तब तक मैं इधर मसाला रेडी कर लेती हूँ, उधर प्याज तब तक फ्राई हो रहा है। ये चिकन मसाला है, पूरे एक पैकेट मैंने डाल दिया इसमें। देखिए, ये देखिए चिकन मसाला है। अब मैं इसमें धनिया पाउडर डालूँगी। सब्ज़ी थोड़ी ज़्यादा है तो मैं इसमें तीन चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ और दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर।
ये डेढ़ चम्मच गरम मसाला डाली हूँ, एक चम्मच ये गोल मिर्च पाउडर है, एक चम्मच ये जीरा पाउडर और एक चम्मच एक चम्मच, डेढ़ चम्मच मैंने हल्दी डाला है। देखिए, डेढ़ चम्मच, ये छोटी सी चम्मच है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। अब मैं इसको अच्छे से पानी डाल के अच्छे से मिला दूँगी और मिलाने के बाद फिर आप लोग देखिए कैसे बन रहा है। बहुत ही बढ़िया बना मतलब ये सब्ज़ी बनती है। एक तो एकदम से छोटी वाली कटहल है जिसमें बिल्कुल बीज नहीं है। ये देखिए प्याज को पूरा फ्राई नहीं करना है, जैसे कि हम लोग पूरा प्याज को ब्राउन कर देते हैं वैसे नहीं करना है, आधा ही प्याज को मतलब भूनना है। देखिए आप लोग एक बार देख सकते हैं कितना प्याज भुना हुआ है। अब मैं इसमें मसाला ऐड कर दूँगी। देखिए अब मैं इसमें मसाला ऐड कर दी और नमक भी आपको स्वाद अनुसार नमक डालना है, क्योंकि कटहल में भी नमक मैंने पहले से फ्राई करते टाइम डाली हूँ, तो उसी अनुसार इसमें नमक भी डालना है। आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए और शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब मैं इसको क्या करूँगी ना, तीन सीटी इसको लगा दूँगी। देखिए देखिए इसको ना तीन सीटी हमको लगानी है। आप लोग होली पे ज़रूर ट्राई कीजिए, जो लोग नॉनवेज नहीं खाते हैं आप लोग ये कटहल की सब्ज़ी बनाइए और खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। ये देखिए मसाले कितने अच्छे मतलब भून जाते हैं ना, पक जाते हैं। जो हमको घंट मतलब दस मिनट तो खड़ा होके इसको भूनना पड़ता है, तब जाके इतना अच्छा इतना अच्छा भी नहीं गलता है प्याज। देखिए कितने बढ़िया भुन गया है। अब इसको दो मिनट मुझे भुनना है ऐसे। देखिए दो मिनट भुनने के बाद मैं इसमें कटहल ऐड कर दूँगी, जो मैंने फ्राई करके रखा है साइड में। अब मैं इसको ऐड कर दे रही हूँ। इसको भी थोड़ी देर मतलब ऐसे अच्छे से भून लेना है एक मिनट, ताकि पूरा मसाला इसमें मिल जाए कटहल में। ये देखिए अब इसमें मैं पानी ऐड कर दूँगी। एक बार देखिए कितने अच्छे देखने में ही लग रहा है, कितने टेस्टी बना है।
अब मैं इसमें पानी ऐड कर देती हूँ। जितनी पानी मतलब ग्रेवी वाला तो ही अच्छा लगता है ये कटहल की सब्ज़ी। तो उसी अनुसार आपको पानी ऐड करना है। ये देखिए। अब मैं इसको फिर से तीन सीटी लगा दूँगी। बिल्कुल इसमें मतलब झंझट नहीं है। देखिए, मैंने तीन सीटी इसमें लगा दिया। अब मैं आपको कुकर खोल के दिखाती हूँ कितनी बढ़िया बनी है ये सब्ज़ी। ये देखिए, आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करके मतलब बन मतलब बनाइए इस तरीके से और बताइए प्लीज़ कमेंट में कि सब्ज़ी कैसे बनी है। मैं आप लोगों को निकाल के भी दिखा रही हूँ बाउल में। ये देखिए, आप लोग बिल्कुल नॉनवेज खाना भूल जाएँगे और ये कटहल की सब्ज़ी मतलब ज़रूर आप लोग बना के खाइए। देखिए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताइए। बिल्कुल लग रहा है ना कि ये नॉनवेज है, लेकिन नॉनवेज तो ये है नहीं। Thank you.